आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज अपनी एक क्लास होती है शाम को चार बजे हिंदी साहित्य की, जहां पर अपन पढ़ रहे हैं आधुनिक काल से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो आज का अपना यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर प्राप्त हुआ था? वह रचना आपके लिए बताना है, कौन सी वह रचना थी नरेश मेहता की, चयन करना है, बताइए। चयन कीजिएगा कौन सी रचना थी यहाँ पर, महाप्रस्थान थी या फिर संपूर्ण रचना कर्म या फिर बनपाखी सुनो या फिर संशय की एक रात। ये चार विकल्प हैं। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर जो बी है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। संपूर्ण रचना कर्म पर जो है नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगर पूछा जाए कब किया गया था तो उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में जो है नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार उनकी संपूर्ण रचना कर्म के लिए दिया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, बयालीसवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। यहाँ पर दिया गया है कि निम्नांकित में से किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा नहीं है। यानी कि आपके लिए बताना कि वह ग्रंथ कौन सा है जिसके लेखक रामविलास शर्मा नहीं है, रामविलास शर्मा की रचना नहीं है। भाषा और समाज या फिर नई कविता और अस्तित्ववाद, भारत में अंग्रेजी राज और मार्क्सवाद या फिर कविता के नए प्रतिमान। बयालीस में आपके लिए चयन करना है। चार विकल्प आपके दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कविता के नए प्रतिमान। विकल्प नंबर आपका जो डी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आप सभी का सही आंसर है। बहुत बढ़िया। इसके लेखक नामवार से माने जाते हैं, ये जो है रामविलास शर्मा की रचना नहीं मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तैतालीस पूछा गया, देखिएगा निम्नांकित में से कौन सा काव्य संग्रह अज्ञेय का नहीं है, बताइए। हरी घास पर क्षण भर या फिर अरि ओ करुणा प्रभामय, सीढ़ियों पर धूप या फिर आंगन के पार द्वार। तैतालीस में चयन कीजिएगा कौन सी रचना जो है काव्य संग्रह अज्ञेय का नहीं है, नहीं बताना है। तो तैतालीस में आप सभी का विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा, सीढ़ियों पर धूप में। सीढ़ियों पर धूप में ये जो रचना है रघुवीर सहाय की मानी जाती है। विकल्प नंबर सी वाला जो विकल्प है वह आपका सही आंसर होगा। और रघुवीर सहाय ने अन्य काव्य संग्रह जैसे हत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं, ये जो है माने जाते हैं इन्हीं के।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 44 यहाँ पर पूछा है, तार सप्तक में कौन सा कवि सम्मिलित नहीं है? तार सप्तक का जो प्रकाशन है 1943 में, 1943 में अज्ञेय द्वारा किया गया था। इसमें कौन से वह कवि हैं जो सम्मिलित नहीं है? भारत भूषण अग्रवाल या मुक्तिबोध, नेमीचंद्र जैन या फिर रघुवीर सहाय। बताइए वंदना जी, ब्रजेश जी, रोहिणी जी और विशाल जी, क्या होगा सही आंसर? तार सप्तक में सम्मिलित नहीं पूछा है तो रघुवीर सहाय आपका सही आंसर होगा। रघुवीर सहाय बिल्कुल सही आंसर। अज्ञेय जी ने इसका प्रकाशन 1943 में तार सप्तक का प्रकाशन किया था। हिंदी प्रयोगवादी काव्यधारा का प्रारंभ इसी संग्रह से होता है। तार सप्तक में मुक्तिबोध थे, रामविलास शर्मा थे, नेमीचंद्र जैन, गिरजा कुमार माथुर, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे और अज्ञेय की रचनाएं संकलित हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, पैंतालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, हरी घास पर क्षण भर काव्य शीर्षक काव्य संकलन के रचयिता कौन माने जाते हैं? बताइए। चयन कीजिएगा, दिनकर हैं या फिर निराला हैं, अज्ञेय हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। ये रचना अपन ने कई बार पढ़ी है। पैंतालीसवां क्वेश्चन है, हरी घास पर क्षण भर शीर्षक काव्य संकलन के रचयिता कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर 45 में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? अज्ञेय आपका यहाँ पर सही आंसर है। सी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है छियालीसवां क्वेश्चन क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस लंबी कविता के रचयिता मुक्तिबोध हैं? वह लंबी कविता आपके लिए बताना है कौन सी मानी जाती है? पेसूला की प्रतिध्वनि, अंधेरे में, राम की शक्ति पूजा या फिर असाध्य वीणा। छियालीस का सही आंसर चयन कीजिएगा, क्या है सही आंसर? लवली जी, आरुषि जी और तनु जी, क्वेश्चन महत्वपूर्ण पूछा गया है कि किस लंबी कविता की रचयिता मुक्तिबोध मानी जाते हैं और सभी लोग बता रहे कि अंधेरे में, अंधेरे में ये अपन ने रचना पढ़ी थी, मुक्तिबोध की रचना मानी जाती है। अंधेरे से मुक्ति मिल गई तो मुक्ति से मुक्तिबोध की रचना है और ये लंबी कविता मानी जाती है। मुक्तिबोध की अन्य रचनाओं की बात करें, ब्रह्म राक्षस, लकड़ी का रावण, चांद का मुँह टेढ़ा, भूरी भूरी खाकधूल, ये मुक्तिबोध की अन्य रचनाएं मानी जाती हैं जो कि बहुत ही प्रसिद्ध रचनाएं हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है सैंतालीसवां क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर दिया गया है, इनमें से कौन सी रचना पौराणिक कथा पर आधारित नहीं है? बताइए कौन सी रचना पौराणिक कथा पर आधारित नहीं है? महाप्रस्थान, उर्वशी, कनुप्रिया या फिर अमन का राग। सैंतालीस में चयन कीजिएगा, चार विकल्प आपके दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर डी वाला जो विकल्प है आनंद जी, राजन जी, डी में आपका सही आंसर है अमन का राग। अमन का राग जो है ये आपका सही आंसर होगा। ये जो है शमशेर बहादुर सिंह की एक लंबी कविता है, जबकि महाप्रस्थान नरेश मेहता उर्वशी दिनकर का गीति नाट्य है, जबकि कनुप्रिया जो है धर्मवीर भारती की प्रबंधात्मक रचना है जो पौराणिक कथा पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 48 आप यहाँ पर पूछा गया है, द्विवेदी युग नामकरण किसके नाम के आधार पर किया गया है? द्विवेदी युग पूछा है, 48 में चयन करना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, शांति प्रिय द्विवेदी या फिर मन्नन द्विवेदी। ये क्वेश्चन इतना सरल क्वेश्चन पूछा गया है, सभी से बन जाएगा इसका सही आंसर बताइए। द्विवेदी युग नामकरण किसके नाम के आधार पर किया गया है? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी आपका बी वाला जो विकल्प है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर 2 जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, उनचासवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि रहस्य पुरुष का बिंब मुक्तिबोध की किस कविता में नहीं है? बताइएगा भाई, कविता आपके लिए बताना है। मेरे सहचर मित्र अंधेरे में, या फिर इस चौड़े ऊंचे टीले पर, या फिर मुझे पुकारती हुई पुकार, बताइए। तो रहस्य पुरुष का बिंब मुक्तिबोध की किस कविता में नहीं है? नहीं पूछा गया है। उनचासवां क्वेश्चन है और आप सभी का सही आंसर होगा अंधेरे में। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर 2 यहाँ पर बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि प्रयोगवाद और नई कविता के प्रमुख कवि हैं गजानन माधव मुक्तिबोध। इन्होंने अंधेरे में रहस्य पुरुष का बिंब नहीं है। अंधेरे में कविता का प्रथम प्रकाशन आशंका के दीप अंधेरे में नाम से इसका जो है प्रका-, प्रथम प्रकाशन हुआ था। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा पचासवां क्वेश्चन है, देखिएगा। प्रयोगवाद की जन्मदात्री पत्रिका कौन सी मानी जाती है? ये आपके लिए चयन करना है, चयन कीजिएगा सभी लोग, क्या होगा इसका सही आंसर बताइए। प्रयोगवाद की जन्मदात्री पत्रिका आपसे पूछा गया है, तार सप्तक है, प्रतीक है, नए पत्ते है या फिर नई कविता है। 50 में आपको चयन करना है सही आंसर। तो आप सभी का एक सही आंसर है। क्या होगा सही आंसर इसका? तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी होगा सही आंसर, यानी कि प्रयोगवाद की जन्मदात्री पत्रिका यहाँ पर प्रतीक मानी जाती है। कौन सी मानी जाती है? प्रतीक मानी जाती है। बी वाला विकल्प होगा सही आंसर, यहाँ पर तार सप्तक नहीं है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है इक्यावनवा क्वेश्चन रचना काल की दृष्टि से पूछा गया है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित कविताओं का सही अनुक्रम बताना है, कौन सा अनुक्रम आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। इक्यावन में चयन करना है, इक्यावन में क्या होगा सही अनुक्रम। ये चार अनुक्रम यहाँ पर आपके लिए दिए गए हैं, इनमें से बताना है। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी सही आंसर है सरोज स्मृति, असाध्य वीणा, अंधेरे में और पटकथा, ये वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर सी सही आंसर है। सरोज स्मृति 1935 की निराला की रचना है और इसके बाद असाध्य वीणा 1961 की रचना है अज्ञेय जी की, अंधेरे में 1964 की रचना मुक्तिबोध की, इनका प्रकाशन दिया है और पटकथा 1972 इसका प्रकाशन माना जाता है, धूमिल की रचना मानी जाती है। और जो सरोज स्मृति है ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला द्वारा रचित है सरोज स्मृति और इसी को जो है हिंदी का सर्वश्रेष्ठ तथा प्रथम शोक गीत माना जाता है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बावन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की नहीं है? नहीं बताने आपके लिए बावन में चयन कीजिएगा क्या होगा सही आंसर। काठ की घंटियां या फिर क्वानो नदी, आत्महत्या के विरुद्ध या फिर लिपटा रजाई में। अपन ने याद किया था यहाँ पर ये जो रचना यहाँ पर दी गई हैं कौन सी रचना सक्सेना जी की नहीं है, तो सी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा, आत्महत्या के विरुद्ध। इस रचना को अपन ने याद किया था कि आत्महत्या के विरुद्ध ये जो रचना है ये इनकी नहीं मानी जाती है, रघुवीर सहाय की रचना मानी जाती है। आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय करेंगे, तो रघुवीर सहाय की रचना मानी जाती है। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, साखी बताने किसका संकलन है? साखी बताइएगा, शमशेर बहादुर से है, कीर्ति चौधरी, हरि हरिनारायण व्यास या फिर विजय देव नारायण शाही। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, तिरपनवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और तिरपन में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी यानी कि विजय देव नारायण शाही। क्या होगा सही आंसर? विजय देव नारायण शाही साखी ये जो है इन्हीं की रचना मानी जाती है। बिल्कुल सही। मछली घर, संवाद तुमसे, साखी, ये विजय देव नारायण शाही की रचनाएं मानी जाती हैं। और चौवनवा क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो देखिएगा, चौवनवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है आपसे कि आत्मजय किसकी रचना है? आत्मजय पूछा है, बताइएगा, चयन कीजिएगा। कुंवर नारायण की रचना है, दुष्यंत कुमार की रचना है या फिर धर्मवीर भारती की रचना है या फिर यहाँ पर श्री नरेश मेहता की रचना है, बताइए। राजीव जी और कल्पना जी सभी लोग चयन कीजिएगा। रमा जी, आत्मजय बताना ही रचना किनकी मानी जाती है? और आप सभी लोग विकल्प नंबर यहाँ पर ये बता रहे हैं कि कुंवर नारायण यहाँ पर सही आंसर होगा। कुंवर नारायण आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर चयन किया। अगर पूछा जाता साई में धूप, ये दुष्यंत कुमार जी का काव्य संग्रह है। कनुप्रिया ये काव्य है धर्मवीर भारती का, और संशय की एक रात ये नरेश मेहता जी की रचना मानी जाती है, प्रबंध काव्य माना जाता है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया पचपन, तोड़ने ही होंगे मठ और गण सब किसकी पंक्ति है?
पचपन में बताना है निराला की पंक्ति है या फिर रघुवीर सहाय या फिर नागार्जुन या फिर मुक्तिबोध। ये पंक्ति बताना है किनकी पंक्ति मानी जाती है। तोड़ने ही होंगे मठ और गण सब, ये पंक्ति चयन कीजिएगा किनकी मानी जाती है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा मुक्तिबोध। तोड़ने ही होंगे मठ और गण सब, तभी जो है मुक्ति मुक्ति मिलेगी। तो मुक्ति से मुक्तिबोध आपका यहाँ पर डी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा है कौन सा, छियासठ छप्पनवा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित काव्य संग्रहों का प्रकाशन कालक्रमानु कालक्रमानुसार जो है सही अनुक्रम रेखांकित करना है, कौन सा अनुक्रम यहाँ पर सही होगा बताइए। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर आपका एक जो है वह सही आंसर है, यानी कि क्या होगा सही आंसर यहाँ पर विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर। भग्नदूत, मंजीर, चांद का मुँह टेढ़ा है और साखी आपका जो वाला एक वाला विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका सही आंसर होगा। भग्नदूत 1933 की रचना है अज्ञेय की, मंजीर 1941 इसका प्रकाशन है गिरजा कुमार माथुर, और 1964 में चांद का मुँह टेढ़ा इसका प्रकाशन हुआ, मुक्तिबोध की रचना है, और साखी उन्नीस सौ तिरासी की रचना विजय देवनारायण शाही की रचना मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर संतावन पूछा गया है, इनमें से कौन सी रचना कुंवर नारायण की है? कुंवर नारायण की रचना बताना है, पथिक है, बाजसिरवा की बहाने, या फिर मगध, या फिर पहाड़ पर लालटेन। चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर संतावन यहाँ पर दिया गया है और संतावन में आप सभी का सही आंसर होगा बाजसिरवा की बहानी। बाजसिरवा की बहानी कुंवर नारायण की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, 2008 में इसका प्रकाशन हुआ था, कुंवर नारायण की रचना मानी जाती है। पथिक तो सभी के लिए पता है, रामनरेश त्रिपाठी, मगध ए श्रीकांत वर्मा और पहाड़ पर लालटेन मंगलेश डबराल की रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर देखिएगा, अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है आपसे, कुआनो नदी के रचनाकार बताना है, बताइए। चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। कुआनो नदी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना है, रघुवीर सहाय है, श्रीकांत वर्मा है या नरेश मेहता है।
मुनीष जी बिल्कुल। तो क्वेश्चन नंबर अंठावन में आप सभी का सही आंसर होगा सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना अपन ने इसको याद किया था कि क्वानू नदी का सर्वे करना है, तो क्वानू से क्वानू नदी और सर्वे से सर्वेश्वर दयाल सक्सेना आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर उनसठ पूछा गया है, कौन सी रचना शमशेर बहादुर सिंह की है? शमशेर बहादुर सिंह की रचना आपके लिए बताना है, पीली छतरी वाली लड़की, पीली रात, पीली आंधी या फिर एक पीली शाम। बताइए कौन सी रचना शमशेर बहादुर सिंह की है, यह पूछा है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, क्या होगा सही आंसर? एक पीली शाम आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर डी जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर चार, एक पीली शाम आप सभी का सही आंसर है। राखी जी, रोहिणी जी बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं, देखिए एक पीली छतरी उदय प्रकाश की रचना है और देखिएगा पीली आंधी प्रभा खेतान और एक पीली शाम शमशेर बहादुर सिंह की रचना मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया साठवां क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है, देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा काव्य संग्रह शमशेर बहादुर सिंह का नहीं है, बताइए, चयन कीजिएगा क्या होगा सही आंसर। और आप सभी का सही आंसर है कौन सा काव्य संग्रह शमशेर बहादुर सिंह का नहीं है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा मैं कुछ कविताएं, कुछ और कविताएं, आज अभी आंखों से, काल तुमसे होड़ है मेरी। तो विकल्प नंबर आपका सी वाला जो विकल्प है वह आपका सही आंसर है, आज अभी आंखों से, ये वाला जो है आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर सी जो है वह सही आंसर होगा। ये शमशेर बहादुर सिंह का काव्य संग्रह नहीं माना जाता है, आज अभी आंखों से। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर इकसठ क्या पूछा गया है, इकसठवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। देखिए कहाँ जाऊं हर दिशा में मृत्यु से भी बहुत आगे की अपरिमित दूरियां हैं। कविता की पंक्तियां कुंवर नारायण की किस रचना से हैं, वह रचना आपके लिए बताने चक्रव्यूह से हैं, अपने सब अपने सामने या फिर आत्मजयी या परिवेश हम तुम। इकसठ में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर। और क्वेश्चन नंबर इकसठ में आप सभी का सही आंसर होगा कहाँ जाऊं हर दिशा में मृत्यु से भी बहुत आगे की अपरिमित दूरियां हैं, ये पंक्तियां जो हैं आत्मजयी की मानी जाती हैं। विकल्प नंबर आपका जो सी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अज्ञेय की रचना है, अज्ञेय की रचना आपके लिए यहाँ पर बताना है कौन सी मानी जाती है। कुरुक्षेत्र है, कुरुक्षेत्र तो नहीं मानी जाती है, हुंकार भी नहीं मानी जाती है, पवन दूत भी नहीं मानी जाती है, तो कौन सी है? हरी घास पर क्षण भर।
विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी चयन किया हरी घास पर क्षण भर यज्ञ की रचना है, बिल्कुल सही। बाप रही री इंद्रधनुष रौंदे हुए अरियो करुणा प्रभामय आंगन के पार द्वार, ये रचनाएं इन्हीं की मानी जाती हैं। जबकि कुरुक्षेत्र जो है दिनकर की रचना मानी जाती है, हुंकार दिनकर की रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है तिरसठवां क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है। देखिएगा, उड़ गया गर, गरजता यंत्र गरुड़, वन बिंदु शून्य में पिघल गया पर सांप। ये पंक्तियां जो हैं अज्ञेय की किस कविता से ली गई हैं बताइए। पहचान से, या फिर सांप, या फिर हरी घास पर क्षण भर, या फिर यहाँ पर हवाई अड्डे पर विदा, बताइए। यहाँ पर क्षण भर लिखा है, क्या होगा सही आंसर? क्वेश्चन नंबर तिरसठ है और तिरसठ में आप सभी का सही आंसर होगा हवाई अड्डे पर विदा। ये वाला जो विकल्प है डी, वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। ये पंक्तियां जो हैं प्रयोगवादी कवि अज्ञेय की पंक्तियां हैं, हवाई अड्डे पर विदा नामक कविता से पंक्तियां ली गई हैं। अज्ञेय प्रयोगवाद के प्रवर्तक और तार सप्तकों के संपादक थे, बिल्कुल सही। और अज्ञेय को प्रयोगवाद और नई कविता का सलाहकार पुरुष भी कहा जाता है, किनके लिए? अज्ञेय जी के लिए। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है चौसठवां क्वेश्चन है, ठंडा लोहा कविता संग्रह के रचनाकार कौन माने जाते हैं? धर्मवीर भारती हैं, या फिर यहाँ पर भारत भूषण अग्रवाल हैं, गिरजा कुमार माथुर हैं, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना हैं। तो चौसठ में आपके लिए सही आंसर चयन करना है, सभी लोग चयन कीजिएगा और लाइक अवश्य कर लेंगे। जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक अवश्य कर लें। ठंडा लोहा कविता संग्रह के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए। तो इसको याद किया था धर्मवीर भारती की रचना एक कविता संग्रह माना जाता है ठंडा लोहा जो है ठंडा लोहा ये धर्मवीर भारती जी का काव्य संग्रह है, उन्नीस सौ बावन का ये काव्य संग्रह माना जाता है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया है यहाँ पर कौन सा, क्वेश्चन नंबर पैंसठ की काव्य कृतियों को उनके कवियों के साथ सम्मिलित करना है। चलिए सम्मिलित कर देते हैं सूची एक को सूची दो से। यहाँ पर आपके कूट भी दिए गए हैं, ये आपके कूट यहाँ पर दिए गए हैं, ये आपको जो है यहाँ पर चयन करना है। तो चलिए सम्मिलित कर देते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको सम्मिलित करना है। तो देखिएगा आत्मजयी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? कुंवर नारायण माने जाते हैं। खूंटियों पर टंगे लोगों का सर्वे करना है। मगध जो है श्रीकांत वर्मा की रचना है। पहाड़ पर लालटेन मंगलेश डबराल की रचना मानी जाती है। इस प्रकार यहाँ पर जो है सम्मिलित किए गए हैं। कोड में आपका डी वाला जो विकल्प है वह सही आंसर होगा।
बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, छियासठवां क्वेश्चन दिया गया है, प्रयोगवाद के प्रवर्तक के अनुसार प्रयोगवादी कवि का मुख्य तथ्य क्या था, बताइएगा। छियासठ में आपके लिए चयन करना है, ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर छियासठ, लाइक अवश्य कर लेंगे जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक अवश्य करते जाइएगा। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यह प्रश्न त्रुटिपूर्ण है क्योंकि प्रयोगवाद के संबंध में विकल्प में निहित सभी तत्व लागू होते हैं। तार सप्तक की भूमिका में अज्ञेय ने अपने समूह के कवियों को राहों का अन्वेषी कहा है, तो राहों का अन्वेषी कहा है, तो बिल्कुल यहाँ पर सी बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि नहीं, राहों का अन्वेषण, राहों का अन्वेषी कहा है। तो मुख्य तत्व जो है ये सभी जो प्रश्न कैसा है, त्रुटिपूर्ण है, त्रुटिपूर्ण प्रयोगवाद के संदर्भ में, क्योंकि सभी जो है विकल्प सभी जो है तत्व लागू होते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, सड़सठवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन तार सप्तक का कवि नहीं है, बताइए, बताइएगा क्या होगा सही आंसर। तार सप्तक के कवि नहीं पूछा है आपसे, शमशेर बहादुर से, गिरजा कुमार माथुर, मुक्तिबोध या फिर प्रभाकर माचवे। और आप सभी का सही आंसर होगा कि शमशेर बहादुर से, विकल्प नंबर ए जो है वह सही आंसर होंगे। शमशेर बहादुर से जो है ये तार सप्तक के कवि नहीं माने जाते हैं। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर ए जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। अज्ञेय कौन से वाद के कवि हैं, इतना सरल क्वेश्चन पूछा गया है, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, छायावाद या फिर इनमें से कोई नहीं, बताइए। अज्ञेय बताना है कौन से वाद के कवि माने जाते हैं, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, छायावाद या इनमें से कोई नहीं। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है प्रयोगवाद, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर अज्ञेय प्रयोगवादी कवि हैं। प्रयोगवादी कवियों में तार सप्तक के सभी कवि आते हैं, जिसका प्रकाशन उन्नीस सौ सैंतालीस में, सॉरी तैतालीस में हुआ था। अज्ञेय, रामविलास शर्मा, मुक्तिबोध, प्रभाकर माचवे, नेमीचंद्र जैन, गिरजा कुमार माथुर और भारत भूषण अग्रवाल, ये सात कवि थे तार सप्तक में, इनकी रचनाएं संकलित थी। चांद का मुँह टेढ़ा के रचयिता कौन माने जाते हैं, बताइए। चांद का मुँह टेढ़ा ये रचना किनकी मानी जाती है, नागार्जुन, मुक्तिबोध, धर्मवीर भारती या फिर धूमिल।
क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, उनहत्तर में आप सभी का बी वाला विकल्प सही आंसर होगा। मुक्तिबोध आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। मुक्तिबोध आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, अज्ञेय की असाध्य वीणा किस प्रकार की काव्य कृति है? ये किस प्रकार की काव्य कृति यानी कि ये खंड काव्य है, प्रबंध काव्य है, महाकाव्य है या फिर प्रलंब लंबी कविता, प्रलंब काव्य या लंबी कविता है? बताइए। असाध्य वीणा बताना है ये किस प्रकार की कविता मानी जाती है, अज्ञेय की रचना मानी जाती है और ये मानी जाती है प्रलंब काव्य या लंबी कविता। विकल्प नंबर आपका जो डी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, अज्ञेय का पूरा नाम आपसे पूछा गया है। यहाँ पर कई बार पढ़ा है, इतना सरल क्वेश्चन है, सभी से बन जाएगा। अज्ञेय का पूरा नाम पूछा है, राय कृष्णदास, कन्हैयालाल, सच्चिदानंद, हीरानंद वात्स्यायन या फिर हरिशंकर परसाई। अज्ञेय का पूरा नाम बताना है तो विकल्प नंबर आपका सी सही आंसर है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, ये इनका जो है पूरा नाम माना जाता है। तो विकल्प नंबर आपका जो तीन है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, जो कि सभी लोगों ने सही आंसर चयन किया है। इनकी रचनाएं हैं भग्नदूत है, चिंता है, बाबरा अहिरी, इंद्रधनुष, आंगन के पार द्वार, कितनी नाम है कितनी बार, ये रचनाएं इन्हीं की मानी जाती हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बहत्तर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कवि दूसरा सप्तक में सम्मिलित नहीं है? नहीं बताना है। भवानी प्रसाद मिश्र, शकुंत माथुर या फिर यहाँ पर शमशेर बहादुर से हैं या फिर मुक्तिबोध। दूसरे में पूछा है, दूसरे सप्तक जो कि इसमें दूसरा सप्तक जो है उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ था और इसमें कौन नहीं है, तो मुक्तिबोध आपका डी वाला विकल्प जो है सही आंसर होगा। मुक्तिबोध आपका सही आंसर है। उन्नीस सौ इक्यावन में दूसरा तार सप्तक का प्रकाशन हुआ था, जिसके संपादन जो है संपादक थे अज्ञेय। और इसमें सात कवियों की रचनाएं सम्मिलित थीं, जो सात कवि थे भवानी प्रसाद मिश्र थे, शकुंतला माथुर थी, हरिनारायण व्यास थे, शमशेर बहादुर सिंह थे, नरेश मेहता थे और रघुवीर सहाय थे और यहाँ पर धर्मवीर भारती थे। गजानन माधव मुक्तिबोध इससे पूर्व यानी कि तार सप्तक के कवि माने जाते हैं, जिसका प्रकाशन उन्नीस सौ तैंतालीस में अज्ञेय द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन अज्ञेय की रचना बताना है कौन सी मानी जाती है, तो बताइए, चयन कीजिएगा।
और अपन ने अभी पढ़ा था हरी घास पर क्षण भर अज्ञेय की रचना मानी जाती है। बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि कौन माने जाते हैं? कुआनो नदी के पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, चौहत्तर में सही आंसर बताइएगा। त्रिलोचन है या फिर भारत भूषण अग्रवाल हैं, अज्ञेय हैं, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना है। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन नंबर 74 और आप सभी का सही आंसर होगा यहाँ पर कुआनो नदी का क्या करना है, सर्वे करना है। तो सर्वे से सर्वेश्वर दयाल सक्सेना आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। ये सर, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की रचना मानी जाती है, कविता संग्रह माना जाता है। और खूंटियों पर टंगे लोग, जंगल का दर्द, एक सूनी नाव, गर्म हवाएं, काठ की घंटियां, बांस का पुल, ये जो है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की काव्य कृतियां मानी जाती हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, प्रभाकर निम्नलिखित में से बताना है कि तार सप्तक में कौन सम्मिलित नहीं है, कौन से कवि शामिल नहीं है। तार सप्तक के साथ कवियों को अब भी अपन ने पढ़ा था जिनकी सात रचनाएं जो हैं तार तार सप्तक में संकलित हैं। तो नहीं बताने हैं आपके लिए प्रभाकर माचवे, नेमीचंद्र जैन, भारत भूषण अग्रवाल या फिर रामधारी सिंह दिनकर। और आप सभी का सही आंसर है डी वाला विकल्प, दिनकर जो है तार सप्तक के कवि नहीं माने जाते हैं। विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है छिहत्तरवां क्वेश्चन है, आत्महत्या के विरुद्ध कविता संकलन के रचनाकार कौन माने जाते हैं, बताइए, चयन कीजिएगा। आत्महत्या के विरुद्ध कविता संकलन के कवि कौन माने जाते हैं? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, धर्मवीर भारती, रघुवीर सहाय या फिर मुक्तिबोध। चयन कीजिएगा, चार विकल्प हैं और आप सभी का सही आंसर है कि आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय करेंगे। अभी पढ़ा था अपन ने, तो रघुवीर सहाय जो है इसके रचयिता माने जाते हैं। सी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। छिहत्तरवा क्वेश्चन हो गया। सतहत्तरवा क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि भूल गलती कविता के कवि कौन माने जाते हैं, बताइए। भूल गलती पूछा गया है, ये नागार्जुन है या फिर केदारनाथ अग्रवाल हैं, त्रिलोचन है या मुक्तिबोध हैं। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर आपका सतहत्तर पूछा गया है और सतहत्तर में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? भूल गलती, भूल गलती हो जाए तो मुक्त कर देना चाहिए, मुक्त से मुक्ति आपका सही आंसर होगा। मुक्तिबोध की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर आपका जो डी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। ब्रह्म राक्षस, चांद का मुँह टेढ़ा, भूरी भूरी काकदूल, ये मुक्तिबोध की जो है काव्य संग्रह माने जाते हैं, प्रमुख काव्य रचनाएं मानी जाती हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे अठहत्तर पूछा गया है कनुप्रिया के लेखक कौन माने जाते हैं बताइए। कनुप्रिया बताइए, नंद दुलारे वाजपेयी हैं या फिर वीरेंद्र मिश्र हैं, मोहन राकेश हैं या धर्मवीर भारती हैं। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, आप सभी का यहाँ पर पूछा गया है अठहत्तरवां क्वेश्चन, और लाइक अभी भी बहुत सारे लोगों ने नहीं किया है तो जल्दी से एक बार लाइक अवश्य कर लेंगे और आप सभी का सही आंसर होगा, क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर आपका डी जो है सही आंसर है, धर्मवीर भारती। धर्मवीर भारती कनुप्रिया की रचयिता माने जाते हैं। ठंडा लोहा, अंधा युग, सात गीत वर्ष, ये काव्य कृतियां इन्हीं की मानी जाती हैं धर्मवीर भारती जी की। गुनाहों का देवता, सूरज का सातवां घोड़ा, ये उपन्यास माने जाते हैं धर्मवीर भारती जी के। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है उन्यासीवा क्वेश्चन है, तार सप्तक में संकलित कवियों को राहों का अन्वेषी किसने कहा है? क्वेश्चन नंबर उन्यासी में बताना है, बताइए, चयन कीजिएगा। मुक्तिबोध, अज्ञेय, भारत भूषण अग्रवाल या प्रभाकर माचवे, बताइए। तार सप्तक में संकलित कवियों को राहों का अन्वेषी कहा था किन्होंने? अज्ञेय ने कहा था। विकल्प नंबर आपका बी वाला जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। तार सप्तक का प्रकाशन 1943 में अज्ञेय द्वारा इसका जो है प्रकाशन किया गया था, बिल्कुल सही, जिसमें सात कवियों की रचनाएं संकलित थी। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है अस्सीवा क्वेश्चन कि किसकी कविताएं स्वाधीन भारत का स्थापित दस्तावेज हैं? अज्ञेय की या फिर गिरजा कुमार माथुर, मुक्तिबोध या फिर दिनकर। क्वेश्चन नंबर 80 में आपके लिए सही आंसर बताने किसकी कविताएं स्वाधीन भारत का स्थापित दस्तावेज हैं। क्वेश्चन नंबर 80 का सही आंसर सभी लोग सी बता रहे हैं कि मुक्तिबोध यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर 3 यहाँ पर सही आंसर लगा दें तो बिल्कुल सही लगा दिया। विकल्प नंबर सी में सही आंसर मुक्तिबोध होगा सही आंसर। प्रयोगवादी कविता के अग्रणी कवि हैं गजानन माधव मुक्तिबोध और इनकी कविताएं स्वाधीन भारत का स्थापित दस्तावेज हैं। मुक्तिबोध में फैंटेसी है, अर्थात एक जादुई कथा में आधुनिक जीवन के अनुभवों की अभिव्यक्ति है और ब्रह्म राक्षस अंधेरे में जैसी कविताएं इस दृष्टि से उल्लेखनीय मानी जाती हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है इक्यासी, कायाकल्प बताना है, सॉरी पृथ्वी कल्प पूछा है किसकी रचना मानी जाती है, बताइए। पृथ्वी कल्प पूछा है, भवानी प्रसाद मिश्र, गिरजा कुमार माथुर, मुक्तिबोध या फिर धर्मवीर भारती। चयन कीजिएगा, चार विकल्प आपके दिए गए हैं। क्वेश्चन महत्वपूर्ण इक्यासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है।
और इक्यासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि गिरजा कुमार माथुर जो हैं, विकल्प नंबर बी वह आपका सही आंसर होगा। प्रयोगवादी कविता के प्रमुख कवि हैं गिरजा कुमार माथुर। पृथ्वी कल्प, कल्पांतर, छाया मत छूना, शिलापंख चमकीले, भीतर नदी की यात्रा, साक्षी रहे वर्तमान, धूप के धान, नाश का निर्माण और मंजीर, ये रचनाएं पूछी जाती हैं। किनकी? ये गिरजा कुमार माथुर की रचनाएं मानी जाती हैं। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रयोगवाद के बाद हिंदी कविता की जो नवीन धारा विकसित हुई उसे क्या कहा जाता है? बयासी में आपके लिए बताना है नई कविता, प्राचीन काव्य, अकविता या फिर तार सप्तक। प्रयोगवाद के बाद हिंदी कविता की जो नवीन धारा विकसित हुई उसे क्या कहा जाता है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर, हाँ मुनेश जी चयन कीजिएगा, प्रैक्टिस करिएगा और आपका यहाँ पर बयासी में नई कविता यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। नई कविता चयन किया है जिन्होंने भी, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, अमन का राग के लेखक कौन माने जाते हैं? अमन का राग भवानी प्रताप मिश्र हैं या फिर मुक्ति बोध हैं, शमशेर बहादुर से हैं या फिर इनमें से कोई नहीं है। चयन कीजिएगा अंश जी, विजयकांत जी, दीपक जी, भावना जी और अमन का राग बताना है तो अमन का राग ये शमशेर बहादुर सिंह की कृति मानी जाती है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी जो है वह आपका सही आंसर होगा। और यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अगला क्या पूछा गया है, तेरासीवा क्वेश्चन हो गया है, चौरासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि यहाँ पर देखिएगा सागर मुद्रा के लेखक कौन माने जाते हैं, बताइए। सागर मुद्रा के लेखक बताना है, मुक्ति बोध हैं, अज्ञेय हैं, धर्मवीर भारती हैं या फिर गिरजा कुमार माथुर हैं। चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है सागर मुद्रा के लेखक माने जाते हैं बी यानी कि अज्ञेय आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर होगा। प्रयोगवादी काव्यधारा के प्रवर्तक, कहानीकार, उपन्यासकार, निबंधकार, प्रसिद्ध आलोचक अज्ञेय की प्रमुख कृतियां मानी जाती हैं। कौन सी? सागर मुद्रा, भग्नदूत, चिंता, इत्तलाम, हरी घास पर क्षण भर महत्वपूर्ण रचनाएं अज्ञेय की मानी जाती हैं। साखी किस कवि का काव्य संग्रह है? ये तो अब भी पढ़ा था अपन ने, विजय देव नारायण शाही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आपका छियासी पूछा गया है यहाँ पर कि अतिरेकवादी पूर्णता की तुष्टि करना कब रहा आसान। मुक्तिबोध द्वारा किया गया यह कथन, कहा गया यह कथन किस विशेष मनस्थिति का द्योतक है, बताइएगा। सहायता, असहायता या फिर भूखों के दुराग्रह से उत्पन्न असहाय स्थिति, कभी पूरा न करने की लाचारी या फिर रा, राक्षसी वृत्ति का सामना न कर पाने की चिंता। आराधना जी, राखी जी, क्वेश्चन छियासी का आपका सही आंसर है बी वाला विकल्प। भूखों के दुराग्रह से उत्पन्न आशा स्थिति आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर सतासी पूछा गया है। क्या पूछा है? प्रगतिवादी कवियों में अपनी विचारधारा से कट्टरता पूर्वक जुड़े रहने वाले कवि कौन हैं? पंत हैं, मुक्तिबोध हैं, भगवती चरण वर्मा हैं या फिर दिनकर हैं? करते जाइएगा लाइक, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है वीडियो को शेयर कर दें एक बार। रोज आपके लिए क्लास लाई जाती है शाम को चार बजे। और आप सभी का सही आंसर है गजानन माधव मुक्तिबोध। विकल्प नंबर आपका बी वाला जो है वह आपका सही आंसर होगा। गजानन माधव मुक्तिबोध आपका सही आंसर लगा दें, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे अट्ठासी पूछा गया है कि नई कविता, नई नई काव्य धाराओं के अनेकानेक कवियों को प्रकाशित करके भी उनकी सर्वाधिक आलोचना के पात्र बन जाने वाले कवि हैं, कौन है बताइए। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी में चयन करना है, चार विकल्प आपके दिए गए हैं, क्या होगा इसका सही आंसर? और status Y R R G, Jiya Yadav ji, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी जो है वह सही आंसर होगा। अज्ञेय आपका यहाँ पर सही आंसर है, अज्ञेय आपका सही आंसर होगा, जो कि सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर बताया है। अज्ञेय को जो है आंगन के पार द्वार की रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। 1978 में कितनी नाम में कितनी बार के लिए ज्ञान भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो ये भी पूछा जाता है अज्ञेय की कौन सी रचना जिन पर साहित्य अकादमी मिला या ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। निम्नलिखित में से सात गीत वर्ष किसकी रचना मानी जाती है? नवासी में आपके लिए चयन करना है। सात गीत वर्ष ये रचना पूछी जाती है, किन की रचना है ये बताना है, बताइएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि सात गीत वर्ष तो ये जो है धर्मवीर भारती, धर्मवीर भारती सात गीत वर्ष ये धर्मवीर भारती की रचना मानी जाती है। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, नब्बेवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कवि तार सप्तक का नहीं है? तो देखिएगा तार सप्तक के कवि अपन ने पढ़े हैं, बताइए। नरेश मेहता, प्रभाकर माचवे, नेमी चंद्र जैन, रामविलास शर्मा।
और आप सभी का सही आंसर है कि तार सप्तक के कवि नहीं है तो नरेश मेहता विकल्प नंबर एक सही आंसर है। तार सप्तक के नहीं बल्कि दूसरे सप्तक के कवि माने जाते हैं, बिल्कुल सही, तार सप्तक के कवि नहीं माने जाते हैं। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार के जो है आज की क्लास में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज अपनी ये क्लास होती है, कब होती है क्लास? शाम को चार बजे होती है। अब अगली क्लास में मिलते हैं आपके लिए शाम को साढ़े सात बजे, जहाँ पर सामान्य हिंदी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे। तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दीपक जी, रीना जी, लवली जी, पार्वती जी, विशाल जी, आस्था जी, आर्यन जी, उमेश यादव जी, भावना जी, राजन जी, कंचन जी, Sadhana ji, status by R R ji, Anita Rajput ji और शुभम जी, विशाल जी, बिंदु जी, कल्पना जी, बिंदा साहू जी, राखी जी, रीमा जी और रमा जी, ब्रजेश जी, आस्था जी, पूर्णिमा जी और वंदना जी, रीता जी, मनीषा जी, आरुषि जी, संध्या जी, तनु जी, आनंद जी और नीता जी, अनीता जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अंश जी, छवि जी और साधना जी, तनु जी, उमेश जी, ब्रजेश जी, पार्वती देवी जी, रीना तिवारी जी, भावना गंगवार जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। रोज इसी तरह से के एम मेनका जी जुड़ना है और वंदना जी लाइक अवश्य करते जाना है सभी के लिए। दीपक पवार जी जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, मुनेश जी लाइक करते जाइएगा और रोज इसी तरह से जुड़ना है। और आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं शाम को साढ़े सात बजे लाइव क्लास में। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। संध्या जी, जय हिंद।